Hello everyone, welcome to today's video. And आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सबसे important topic that is FTX। यहाँ पे इंसॉल्वेंसी की रूमर आ रही है। ये कहा जा रहा है कि सीजेड जो है, जो कि बाइनांस के ओनर है, वो FTX का टोकन FTT token dump कर रहे हैं। एंड यहाँ पे मार्जिन कॉल्स हो सकती हैं। हो सकता है जो उधार FTX ने ले रखा है FTT token को स्टेक करके, वो यहाँ पे शायद लिक्विडेट हो जाए, जिससे एक डेथ स्पाइरल बनेगा एंड FTX exchange खतरे में आ सकता है। तो इसके बारे में हम बात करेंगे, कितनी सच्चाई है इन रूमर्स में, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। देयर इज वन ट्रेड जिसके बारे में हम बात करेंगे। कल हमने आपको क्या दिया था, मैटिक का शॉर्ट, उसकी क्या परफॉर्मेंस रही, प्रॉफिट रहा, लॉस रहा, उसके बारे में बात करेंगे। तो let's get started. Make sure to watch the complete video. Video में कोई फालतू चीज़ें मैं नहीं बोलता हूँ ताकि आप लोगों का टाइम भी वेस्ट ना हो। Let's get to the charts. तो स्टार्ट करते हैं bitcoin के फोर आवर चार्ट की साइड से। एंड यहाँ पे क्या देखने को मिला, अचानक से मार्केट जब ऊपर गया था पिछले कुछ दिनों में, उसके बाद से मार्केट ने थोड़ा सा पुल बैक लिया है। इसके बारे में मैंने आपसे बात करी थी that there will be a pull back and ये एक छोटा सा पुल बैक है। मेरे हिसाब से bitcoin will bounce again pretty soon, क्योंकि लगातार भी ऊपर नहीं जा सकता है, राइट। थोड़ा सा पुल बैक हमें चाहिए होता है। हमें पता है कि जब भी कोई अपवर्ड ट्रेंड होता है तो उसमें, उसमें हायर लोज बनने भी ज़रूरी होते हैं, केवल हायर हाइज ही बनते रहेंगे तो वो एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड नहीं माना जाता है। तो थोड़ा बहुत पुल बैक है। bitcoin की साइड से मैं ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, इसी एरिया में रहना चाहिए, माइनस वन टू परसेंट होता रहेगा। बात करते हैं कल के शॉर्ट की। तो कल हमने आपको दिया था मैटिक का शॉर्ट। ये है कल की वीडियो से एक स्निपेट जहाँ पे हमने मैटिक का शॉर्ट सेटअप आपको एक्सप्लेन किया था। होपफुली आपने सेटअप के अकॉर्डिंग मैटिक को शॉर्ट किया होगा। एंड करंटली अगर हम देखें तो किस तरीके से प्राइस मूव किया वीडियो के बाद से, तो वीडियो के बाद से प्राइस थोड़ा सा ऊपर गया एंड अराउंड वन परसेंट लॉस हुआ था। तो लोग ट्विटर पे मेरे को एकदम टैग करके मैसेज कर रहे हैं कि भाई लॉस होने लग गया है। तो वन परसेंट लॉस पे मत पैनिक किया करो गाइस, क्योंकि थोड़ा सा अनोइंग हो जाता है मेरे लिए भी। किस तरीके से मैटिक का शॉर्ट परफॉर्म किया, तो हम around minus one percent two percent तक गए थे, थ्री एक्स के लेवरेज पे ही हमने शॉर्ट किया था। एंड मैटिक का शॉर्ट उसके बाद प्रॉफिट देने लग गया, तो हमने रफली इस एरिया से एंटर किया था। एंड करंटली भी वो प्रॉफिट में ज़्यादा मूवमेंट नहीं आया सुबह से इसमें भी, एंड सिक्स परसेंट तक का डाउनवर्ड मूवमेंट देखा। तो अगर आपने थ्री एक्स पे भी किया होगा तो एटीन परसेंट आपका बेस्ट केस सिनेरियो रहा होगा। एंड करंटली भी आप अराउंड दस बारह परसेंट के प्रॉफिट में होंगे। आपने मैटिक का शॉर्ट लिया, प्रॉफिट बनाया, तो make sure to comment down below. इससे हमें भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता है डेली आपके लिए नए नए ट्रेड्स ढूंढ के लाने का। इसके साथ साथ अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे हो तो हमने कल एक और लॉन्ग लिया था जो था सोलाना का लॉन्ग, एंड सोलाना का लॉन्ग भी हमने अच्छे खासे प्रॉफिट में यहाँ पे क्लोज किया है। तो सोलाना का लॉन्ग अराउंड फिफ्टीन पॉइंट टू परसेंट तक गया। क्यों हमने ये लॉन्ग दिया था? Because there was a news that Google Cloud अब सोलाना के वैलिडेटर्स रन करेगा, तो एक क्विक बाउंस आया जिसपे हमने अच्छा खासा लॉन्ग लेके प्रॉफिट कमाया। ठीक, इसीलिए मेक श्योर कि आप टेलीग्राम पे रहें, नोटिफिकेशंस ऑन रखें एंड मेरे ट्विटर को भी फॉलो करते रहें एंड वहाँ पे भी नोटिफिकेशन ऑन रखें। अब बात करते हैं आज के इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो है FTX के इंसॉल्वेंट होने का रूमर चल रहा है। मेरे हिसाब से ये रूमर ही है, लेकिन हमें उस रूमर में ट्रेड करने पे अच्छा खासा रिजल्ट मिलता है तो हम क्यों ना करे, राइट। तो हमने FTX पे शॉर्ट किया था सुबह सुबह एंड सुबह सुबह प्रॉफिट बनाया, बिल्कुल देख सकते हो 11 बजे की बात है। यहाँ पे FTX में अगर आपका कोई भी अमाउंट है, ठीक है, तो उसको निकाल लो। मैंने पर्सनली भी काफ़ी सारा वहाँ से निकाला है। तो मैं bitcoin मोस्टली FTX पे था, मैंने bitcoin विड्रॉ किया, उसकी कोई फीस नहीं है तो कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं हुई। प्रिकॉशनरी है तो आप कर सकते हो। बाकी CZ और FTX के ओनर सैम बैंकमैन फ्रीड के लफड़े की बात आ रही है तो मेरे हिसाब से वो सब रूमर्स ही हैं, क्योंकि SBF पे बहुत ज़्यादा पैसा है एंड I don't think वो यहाँ पे अपने एक्सचेंज को इंसॉल्वेंट होने देगा। FTX is still sponsoring things, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। लेकिन हम मौके पे चौका मार के FTX को यहाँ पे अच्छा खासा शॉर्ट करके प्रॉफिट बनाया है एंड हमने अपना अमाउंट वहाँ से निकाल लिया है। इन केस वो जाता भी है तो हम यहाँ पे सेफ रहेंगे, प्रॉफिट में रहेंगे। बात करते हैं कि आज के लिए क्या हमारे पास ट्रेड रहेगा। तो आज मेरी नज़र रहेगी हमारे one of the favourite in premium coin की, वो है हमारे पास सुशी। सुशी का शॉर्ट हम कुछ इस तरीके से बिल्ड करेंगे। रीज़न क्या है उस शॉर्ट का, सबसे पहले वो देख लेते हैं। रीज़न है कि यहाँ पे एक डबल टॉप फॉर्मेशन है एंड इसका जो नेक है यहाँ पे ब्रेक हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे अब नेक ब्रेक के बाद थोड़ा सा ऊपर गया, लेकिन अब हमारे पास डाउनवर्ड ट्रेंड जाने की चांसेस बढ़ रहे हैं। तो this is going to be a little bit risky क्योंकि bitcoin ने अच्छा खासा पुल बैक ले लिया है एंड अभी वो मूविंग एवरेज का सपोर्ट ले रहा है, तो bitcoin माइटरून दिस। तो आप अपना लेवरेज जो है 5 से 3x के बीच में रखना। मैं तो कह रहा हूँ कि 3x या 4x रखो, that will be good. 10 20 30x रखते हो आप, उसमें आपको लॉस होता है तो उस पर उसकी जिम्मेदारी मैं नहीं ले सकता हूँ। तो किस तरीके से हम इसको शॉर्ट करने वाले हैं, राइट। तो this is going to be our short setup and इस शॉर्ट सेटअप को हम रखेंगे रफली इस एरिया तक अराउंड 1.7 तक। तो ये हमारा शॉर्ट सेटअप रहेगा एंड इसको फिल कैसे करना है आपको, छोटे टाइम फ्रेम पे आते हैं। तो इसको फिल हम कुछ इस तरीके से करेंगे। अगर हम इस ट्रेंड लाइन को देखें एंड सेकंड ट्रेंड लाइन हम यहाँ से ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो इस एरिया में मेरे हिसाब से जाना चाहिए सुशी एंड रफली फर्स्ट एंट्री हम करंट प्राइस पे लेंगे, सेकंड एंट्री हम अराउंड 1.82 पे लेंगे, थर्ड एंट्री हमारी रहेगी 1.83 पे। ये तीन एंट्रीज हैं आपके पास। इसका स्टॉप लॉस जो है रहेगा रफली 1.866 से ऊपर की कैंडल क्लोज, 1 आवर की कैंडल क्लोज के ऊपर रखेंगे हम इसका स्टॉप लॉस एंड उसके बाद हम यहाँ पे वेट करेंगे। तो टेक प्रॉफिट्स जो हैं वो आपको खुद से लेने हैं। डीसीए करके एंट्री लेता हूँ एंड डीसीए करके ही मैं यहाँ पे प्रॉफिट्स बुक करता हूँ, मतलब छोटे छोटे पार्ट्स में बुक करता हूँ, तो वो आपके ऊपर है। मेरा कोई ऐसा फिक्स नहीं रहता है कि यहीं पे करेंगे, लेकिन अगर आपको चाहिए तो 1.79, 1.775 and around 1.75 is decent enough targets. And हम यहाँ पे ये भी देख रहे हैं कि मूविंग एवरेज के पास जा रहा है। तो कल हमने इसी लॉजिक पे मैटिक का शॉर्ट भी लिया था एंड सेम चीज़ हमने यहाँ पे भी देखी है कि मूविंग एवरेज के पास अभी मूव कर रहा है। तो ये था आपके पास FTX Binance की क्या सिचुएशन चल रही है, FTT token का क्रैश जो हो रहा है। हमने कल की ट्रेड की आपको अपडेट दी, एक नया ट्रेड दिया, उसका सेटअप दिया। होपफुली आपने वीडियो पूरी देखी होगी। ज़्यादा रिस्क मत लेना मार्केट में, try to keep your leverages down. In case market ऊपर भी जाता है यहाँ से तो आप फंसो ना, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। Also make sure to join Telegram अगर आपको देखना है कि हम पोजिशंस को क्लोज कब करते हैं, ओपन कब करते हैं, because अभी मुझे ट्विटर पे मैसेज आया था, किसी ने हमारा मैटिक का शॉर्ट लिया था, जब हमने मैटिक को 0.92 से 0.86 तक शॉर्ट किया था, तो उन्होंने अब तक क्लोज नहीं किया क्योंकि वो टेलीग्राम पे नहीं थे, ठीक है। तो ये याद रखना। So that is it for this video guys, make sure to like the video, subscribe to the channel, and अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखनी है you can check out my course, नीचे आपको मिल जाएगा। एंड अगर आपको प्रॉपर ट्रेड सेटअप्स चाहिए तो you can join our premium, जिसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा। Thank you for watching, I will see in the next one.
हाँ ये बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सीन जैसे गिलटीन रगो मैं बहरा निकोटीन नशीला पदार्थ जैसे।